जय माता के सभी भक्तों को, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब जो हैं सुरक्षित हैं और माता रानी आप सभी के ऊपर हमेशा आशीर्वाद बनाए रखे, यही दिल से कामना। तो आप सभी के प्यार से फिर एक नई वीडियो के साथ मैं हाजिर हो गई हूँ और आज मैं आपको बताने वाली हूँ, किसी ने मुझसे पूछा कि रुद्राक्ष की माला क्या नॉनवेज खाने वाला व्यक्ति जो मांस खाता है क्या वो भी धारण कर सकता है? रुद्राक्ष जो होता है इसके बारे में आपने सुना होगा और बहुत सारे लोगों को रुद्राक्ष की माला या पंचमुखी रुद्राक्ष या फिर एक मुखी रुद्राक्ष या रुद्राक्ष आठ मुखी रुद्राक्ष पहने हुए भी देखा होगा। बहुत सारे साधु संत, बहुत सारे भगत जो है रुद्राक्ष की माला धारण करके बैठे होते हैं और रुद्राक्ष जो है अपने गले में, अपने जो है हाथ में या आप जटाओं पे बांधे हुए दिखे होंगे। तो उसके पीछे क्या जो नॉनवेज वाला व्यक्ति है, नॉनवेज खाता है या नॉनवेज का जो है सेवन करता है, मांस का सेवन करता है, मदिरा भी पीता है, तो क्या वो व्यक्ति भी जो है रुद्राक्ष की माला या रुद्राक्ष जो है अपने गले में धारण कर सकता है? मेरे साथ अंत तक बने रहना, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। और अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है, Subscribe करके रखिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में पहुंच पहुंच सके। तो बात करने वाले हैं रुद्राक्ष के बारे में। पहले जान लेते हैं कि रुद्राक्ष होता है क्या। रुद्राक्ष जो है भगवान शिव का सबसे प्रिय रतन माना जाता है और सबसे ज्यादा जो है भगवान शिव भगत ही रुद्राक्ष को धारण करते हैं। माता काली के भगत भी जो है रुद्राक्ष को धारण करते हैं। लेकिन इन दोनों बातों में बहुत गहरा महत्व ये है कि जो भगवान शिव हैं वो भूत प्रेतों के भी उतने ही पूजनीय हैं जितने एक साधक व्यक्ति और जो है वैष्णवों के होते हैं। इसी तरीके से जो व्यक्ति मांस मदिरा खाते हैं या तामसिक चीज़ों का जो है युक्त भोजन करते हैं, भूत प्रेत क्या करते हैं, वो तामसिक ही चीज़ों का सेवन करते हैं। आप सभी को ही पता है कि जब राक्षस जो है भगवान शिव की बारात में चलते हैं तो वो अपने साथ मदिरा भी पीते हुए नजर आते हैं। तो इस बात का तो कहीं भी ये चीज़ का रोक नहीं है कि आप अगर मांस खाते हैं या आप जो है मदिरा का सेवन करते हैं तो आप रुद्राक्ष नहीं पहन सकते हैं, आप पहन सकते हैं, लेकिन उसके कुछ नियमों को जरूर अपनाना चाहिए। अगर आपने जो है रुद्राक्ष की माला को जाप करते हुए, आप जैसे कि कुछ लोग क्या करते हैं, जिस माला से जाप करते हैं उसी को गले में या बाजू में धारण कर लेते हैं और फिर उसको निकालते हैं, फिर उसको जाप कर लेते हैं। तो अगर आप ऐसा करते हैं, आप जाप माला को अगर गले में धारण करते हैं, बाजू में पहनते हैं, तो वो माला जो है आपको दोष उत्पन्न कर सकती है। क्यों? क्योंकि आपने जो है आ, किसी शक्ति को जगाने की, जैसे हम माँ दुर्गा का कोई भी नवार्ण मंत्र का जाप कर लें, मान लीजिए हमने माता के नवार्ण मंत्र का जाप किया और हमने उस माला को गले में धारण कर लिया। नवार्ण मंत्र के अंदर है अपार शक्ति और माता की जो कृपा है, माता की जो माँ वैष्णो की जो कृपा है और तीन रूपों की जो कृपा है वो नवार्ण मंत्र के अंदर आपको प्राप्त होती है। लेकिन अगर आप उस नवार्ण मंत्र का जाप करते करते ही आपने वो गले में धारण कर ली और फिर आपने जो है रात के समय या सुबह के समय जो है मांस भी खा लिया और साथ में जो है आपने मदिरा का सेवन भी कर लिया, शराब भी पी रहे हैं, तो आपको दोष उत्पन्न होगा और वो दोष जो है आपको ग्रस्त करेगा, आपके जीवन के अंदर जो है डिस्टर्बेंस करेगा, आपके शारीरिक रोगों को जो है उत्पन्न करेगा और आपके ऊपर जो है दोष कई तरीके के लग सकते हैं। दूसरा ये होता है कि अगर आप जो है कोई भी मतलब रुद्राक्ष किसी साधु, किसी भगत या किसी सियाणा ओझा के माध्यम से लेते हैं और उसको गले में धारण करते हैं तो वो देखा जाता है कि वो साधु संत जो है आपको जो रुद्राक्ष दे रहे हैं, क्या वो किन शक्ति के माध्यम से, किस मंत्र के माध्यम से उन्होंने जो है उस रुद्राक्ष को अभिमंत्रित किया है और आपके गले में धारण करवाया है। तो कुछ लोग जो है जब मांस मदिरा का सेवन करते हैं तो उस रुद्राक्ष की माला को या रुद्राक्ष को जो है उतार भी देते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग जो है पहने रखते हैं। पहनना अच्छा बात होती है। रुद्राक्ष की माला जो लोग धारण करते हैं वो भी मैं बताऊंगी कि उसको बेनिफिट क्या-क्या होंगे। लेकिन अगर आप जो है रुद्राक्ष की माला को खाली मतलब किसी भगत के माध्यम से या साधु संत के माध्यम से पहनते हैं तो वो आपको देखा जाता है कि शक्ति कौन सी और किसके माध्यम से जो है उन्होंने वो अभिमंत्रित करके आपको दिया है, तो ये जानना बहुत ज़रूरी होता है। उसके फिर नियम भी उनके जिन्होंने दिया है उनसे आपको पूछने चाहिए। अब बात करेंगे कि रुद्राक्ष की माला पहनने के हमें क्या-क्या लाभ होते हैं। रुद्राक्ष की माला पहनने के बहुत सारे लाभ होते हैं, जैसे कि भगवान शिव के भक्तों को धारण करते हैं रुद्राक्ष की माला, उसी तरीके से हर भगत भी रुद्राक्ष की माला जो है धारण कर सकता है, क्योंकि भगवान शिव जो है वो भूत प्रेतों के भी हैं और जो है साधकों के भी हैं, साधु संत के भी हैं और सभी तरह के देवी देवताओं के पूजनीय भी हैं। तो भगवान शिव का आशीर्वाद लेकर जो है हाँ, सभी लोग रुद्राक्ष की माला छोटे से छोटा और बुजुर्ग से बुजुर्ग व्यक्ति, महिलाएं, पुरुष सब लोग पहन सकते हैं। रुद्राक्ष की माला को पहनने के कुछ नियम और रूल होते हैं। अगर आप खाली जो है, कुछ लोग जो है फैशन के लिए पहनते हैं, अगर आप फैशन के लिए पहनते हैं तब भी आप पहन सकते हैं, लेकिन अगर आप जो है मंत्रों को जाप के लिए या अभिमंत्रित की हुई माला पहनते हैं तो उसके लिए आपको अपने जीवन में रूल जरूर अपनाने चाहिए, जिससे आपकी माला जो है वो खंडित ना हो। खंडित का मतलब ये होता है <clears throat> जैसे कि अगर किसी के घर में कोई मृत्यु हो जाती है, किसी का जो है जन्म हो जाता है, पातक और सूतक लग जाता है, तो उस समय पे क्या होता है कि हमारी माला के अंदर जो है थोड़ा सा नेगेटिविटी आने के चांस रहते हैं और मतलब कि वो माला जो है हमारी खंडित हो जाती है। खंडित का मतलब ये होता है कि उसका प्रभाव, जो सूतक और पातक का प्रभाव है, वो हमारे ऊपर आ जाता है। तो उस समय पे आपको पंचअमृत बनाकर जो है अपनी माला को दोबारा से स्नान करवाकर दोबारा धारण कर सकते हैं। अब जैसे कि मैंने बताया कि आपका जो है ये खंडित हो जाती है या फिर दोष लग जाता है, इसी तरीके से अगर कोई ग्रहण का प्रभाव पड़ता है, जैसे कि कहते हैं कि प्रेग्नेंट लेडीज़ को बाहर नहीं निकलना चाहिए, उसको जो है बच्चे के ऊपर दोष लग सकता है। इसी तरीके से सूतक और पातक का दोष भी हमारी माला के ऊपर, हमारे धागे के ऊपर, हमारे जो रुद्राक्ष की हमने रुद्राक्ष धारण किया हुआ है उसके ऊपर हो जाता है प्रभाव। तो उस प्रभाव को खत्म करने के लिए पंचअमृत तैयार कीजिए, पंचअमृत में स्नान करवाइए अपनी माला को और उसको जो है दोबारा से गले में धारण कर लीजिए। लेकिन अगर आप जो है अभिमंत्रित और मंत्र जाप वाली माला मांस मदिरा का सेवन करते हुए करते हैं यूज़, तो वो आपको नहीं करना चाहिए। लेकिन अगर आप खाली जो है ऐसी ही माला पहने हुए हैं तो आपकी अपनी इच्छा होती है, जितना अच्छे से आप रूल अपने जीवन में बना के चलेंगे और देवी देवताओं का सम्मान करके चलेंगे। रुद्राक्ष जो होता है ये हमारी आस्था का केंद्र है और आस्था जो है रुद्राक्ष बहुत ज़्यादा प्रभावशाली भी होता है उन भक्तों के लिए जिन भक्तों के ऊपर कोई भी तंत्र विद्या की गई हो या कोई भी शमशान की क्रियाएं की गई हो या कोई भी ऐसी जो है गलत प्रक्रिया से खिलाया पिलाया गया हो या किसी भी तरह का कोई भी नेगेटिव एनर्जी अगर आपको टच करती है या आपको जो है छूती है, सपनों में बार बार दिखते हैं, तो ऐसे व्यक्ति भी जो है रुद्राक्ष धारण कर सकते हैं, रुद्राक्ष की माला पहन सकते हैं। उनको जो है अभिमंत्रित करना पड़ता है। अभिमंत्रित करके जो है आपके मेन जो दिक्कत आपको आ रही है, जैसे कि आपको नेगेटिविटी दिखती है, आपको जो है घर के अंदर साया दिखता है, आपको अपने शरीर के साथ कोई हलचल दिखती है, तो उसके अकॉर्डिंग जो है रुद्राक्ष के या धारण करवाया जाता है या माला या रुद्राक्ष आपको धारण करवाया जाता है। इसके बहुत सारे बेनिफिट आपको देखने को मिलते हैं। जो भगत जो है रुद्राक्ष की माला से मंत्र जाप करते हैं उनके मंत्र भी सिद्ध होते हैं, इसी वजह से, क्योंकि वो जो है भगवान शिव का एक ऐसा जो है प्रसाद है जो आपके मंत्रों को भी सिद्ध कर देता है। हर एक मंत्र को भगवान शिव ने जो है किल दिया है, तो किलित करने का और किलित खोलने का जो है आपको मंत्र अगर जाप करना है तो आपको रुद्राक्ष की माला से ही करना चाहिए। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है और ऐसी ही वीडियो देखना चाहते हैं तो अधिक से अधिक जो है Share कीजिए, Like कीजिए, कमेंट कीजिए। चलिए, जय माता की।